Hello friends, welcome in my YouTube channel radiology technical. Friends, आज का हमारा टॉपिक है how to read a KUB x-ray. Friends, आज हम KUB का एक्स-रे कैसे देखते हैं इसके बारे में डिटेल्स में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और Radiology Technical चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आइए जानते हैं KUB x-ray के बारे में। How to read a KUB x-ray, मतलब KUB x-ray को कैसे रीड करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले जानते हैं कि KUB का क्या मतलब होता है। फ्रेंड्स, KUB का फुल फॉर्म kidney, ureter और bladder होता है। K means kidney, U means ureter, B means bladder. इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह kidney है, यह ureter है और यह bladder होता है। फ्रेंड्स, KUB x-ray के बारे में जानने से पहले उसके एनाटॉमी के बारे में जानना बहुत जरूरी होता है। तो फ्रेंड्स, अपन सबसे पहले kidney, ureter और bladder की एनाटॉमी के बारे में जान लेते हैं। फ्रेंड्स, इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि ह्यूमन बॉडी में यह दो किडनीज होती है, एक राइट साइड और एक लेफ्ट साइड होती है। और ह्यूमन बॉडी में ureter भी दो होते हैं, एक राइट साइड और दूसरा लेफ्ट साइड। और यह bladder होता है जो एक ही होता है, जो ureter से जुड़ा होता है। अब हम जानते हैं कि kidney का क्या फंक्शन होता है, मतलब kidney हमारे शरीर में क्या काम करती है। फ्रेंड्स, kidney हमारे शरीर में वेस्ट फ्लूइड या एक्स्ट्रा फ्लूइड को रिमूव करती है, मतलब kidney हमारे ब्लड को फिल्टर करता है। फ्रेंड्स, kidney में मिलियन फिल्टर यूनिट्स पाए जाते हैं जिन्हें नेफ्रॉन्स कहा जाता है। यह नेफ्रॉन्स ही ब्लड को फिल्टर करते हैं और अपशिष्ट और वेस्ट फ्लूइड को रिमूव करते हैं। और फ्रेंड्स, kidney हमारी बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट्स के बैलेंस को बनाए रखती है और यह ब्लड लेवल और ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करती है। और फ्रेंड्स, kidney हमारी बॉडी में ब्लड के पीएच लेवल को भी कंट्रोल करती है। अब लोकेशन ऑफ kidney की बात करते हैं, मतलब kidney हमारे शरीर में कहाँ स्थित होती है। फ्रेंड्स, हमारे शरीर में kidney पोस्टीरियर एब्डोमेन, मतलब एब्डोमेन के पीछे वाले एरिया में स्थित होती है और यह टी ट्वेल्व से लेकर लंबर थ्री तक होती है।
और फ्रेंड्स, kidney का जो शेप होता है वह बीन शेप होता है, मतलब kidney एक सेम के आकार की होती है। फ्रेंड्स, जो राइट kidney होती है वह लेफ्ट kidney से थोड़ा नीचे होती है, क्योंकि राइट kidney के ऊपर लीवर होता है। अब ureter की बात करते हैं। फ्रेंड्स, ह्यूमन बॉडी में दो ureter होते हैं, एक राइट साइड और एक लेफ्ट साइड होता है। इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह यूरेटर्स होते हैं, एक राइट साइड और सेकंड लेफ्ट साइड। Ureter का काम हमारे शरीर में यह होता है कि यह यूरिन को kidney से यूरिनरी bladder तक ले जाता है। और फ्रेंड्स, ureter की जो लंबाई होती है वह 25 सेंटीमीटर होती है और जो चौड़ाई होती है वह 3 एम एम होती है। अब bladder के बारे में जान लेते हैं। इसे मूत्राशय भी कहा जाता है। इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि ह्यूमन बॉडी में यह bladder होता है। हमारे शरीर में bladder का आकार त्रिभुज के आकार का या ट्राइएंगल के शेप का होता है। फ्रेंड्स, हमारे शरीर में bladder यूरिन को स्टोर और एक सक्रिय उत्सर्जन ऑर्गन के रूप में कार्य करता है। आइए फ्रेंड्स, हम एक KUB का x-ray देखते हैं। इस एक्स-रे में आप देख सकते हैं कि KUB के x-ray में यह दो kidney होती है, राइट साइड और लेफ्ट साइड। और फ्रेंड्स, ureter आपको स्पष्ट रूप से आईवीपी के एक्स-रे में देखने को मिलते हैं। और इस एक्स-रे में bladder यहाँ पर होता है और यहाँ पर यूरेथ्रा होती है और यह पेल्विस एरिया होता है। फ्रेंड्स, आज हम KUB के x-ray me stone या पथरी को देखेंगे। फ्रेंड्स, stone, पथरी, Calculas तीनों एक ही चीज होती है। फ्रेंड्स, इस एक्स-रे में आप यहाँ पर पथरी की शेडो देख सकते हैं जो रेडियो ओपेक होती है। रेडियो ओपेक मतलब पथरी या stone x-ray में व्हाइट या चमकीली दिखाई देती है। और फ्रेंड्स, KUB के x-ray में गैस की शेडो रेडियोलूसेंट होती है, मतलब यह एक्स-रे में ब्लैक दिखाई देती है। इस एक्स-रे में आप देख सकते हैं कि जगह-जगह गैस के बबल दिखाई दे रहे हैं। आइए सबसे पहले अपन kidney में पथरी को देखते हैं। इस एक्स-रे में आप देख सकते हैं कि यह kidney में मल्टीपल पथरी है। यह पथरी राइट kidney में प्रेजेंट है। और फ्रेंड्स, इस डायग्राम में आपको kidney की शेडो भी दिखाई दे रही है। इस सेकंड वाले डायग्राम में भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लेफ्ट kidney में यह stone या पथरी है। यह एक सिंगल पथरी है और फ्रेंड्स, फर्स्ट वाले एक्स-रे में मल्टीपल पथरी थी।
आइए अब हम ureter में पथरी को देखते हैं। इस एक्सरे में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ureter में मल्टीपल पथरी है और नीचे यहाँ पर एक सिंगल पथरी पड़ी हुई है और यह पथरी लेफ्ट ureter में प्रेजेंट है। अब अपन bladder के अंदर पथरी को देखते हैं। इस एक्सरे में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यह bladder में पथरी है और इसकी साइज भी कुछ ज़्यादा ही है। फ्रेंड्स, पथरी या stone आपको kidney, ureter या bladder में कहीं भी हो सकती है। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार आप KUB का एक्सरे देखकर घर बैठे पथरी या stone का पता लगा सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और Radiology Technical चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।